Hello students, how are you? Myself Rajendra Verma, team chemistry. बेटा आज मैं आप लोगों को DCM Test Series में ट्वेंटी थर्ड नंबर जो आपका पेपर हुआ है उसके क्वेश्चन का सॉल्यूशन करवा रहा हूं। चैप्टर आपके पास थे alcohol, phenol, ether, carbonyl compound, acid and its derivative. मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों का पेपर अच्छा गया होगा। फिर भी अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट रह गया है तो आप ये वीडियो सॉल्यूशन देख करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, करते हैं शुरू। सेक्शन ए आपके पास है। सेक्शन ए में फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, फिनॉल की रिएक्शन किसके साथ करवानी है बेटा? ब्रोमीन के साथ करवानी है। और कंडीशन क्या है? Carbon disulphide. तो जब फिनॉल का ब्रोमिनेशन करवाते हैं कार्बन डाइसल्फाइड की प्रेजेंस में तो मोनोब्रोमिनेशन होता है। और यहां पर अगर आपको क्या दिया जाए, polar protic solvent like H2O दिया जाए तो ट्राइब्रोमिनेशन होता है। तो फिलहाल आपको यहां पर क्या मिलेगा, मोनोब्रोमिनेशन। OH ग्रुप कैसा होता है बेटा? OH ग्रुप आपके पास है ऑर्थो और पैरा डायरेक्टर है बेटा। ठीक है, तो आपके पास इसमें जो आंसर रहना चाहिए वो होगा OH ऑर्थो पोजीशन पर ब्रोमीन और पैरा पोजीशन पर ब्रोमीन। ये दो आंसर इसमें आएंगे। इसके अंदर ये वाला जो प्रोडक्ट है आपका मेजर आंसर आएगा बेटा। तो अब देखें इनमें से कौन सा ऑप्शन आपके पास होगा। OH की पैरा पोजीशन पर ब्रोमीन होना चाहिए। तो कौन सा आंसर आ रहा है बेटा इसमें? फर्स्ट आंसर आ रहा है। ठीक है, अगर यहां पर पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट होता तो ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता, तब आपका ये आंसर होता। लेकिन अभी इस कंडीशन में आपका आंसर क्या रहेगा? फर्स्ट रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, सेकंड। इसमें आप पोटेशियम डाइक्रोमेट ऐड कर रहे हैं, यानी कि आपको सबसे पहले यहां पर क्या करवाना होगा, ऑक्सीडेशन करवाना होगा। ऑक्सीकरण करवाएंगे सबसे पहले। तो जब हम इसमें ऑक्सीकरण करवाएंगे तो ऑक्सीकरण से आपको क्या आंसर मिलेगा?
ये आंसर आएगा। इसका क्या करवा दिया हमने? ऑक्सीडेशन करवा दिया बेटा। तो जो सेकेंडरी अल्कोहल है वो किसमें ऑक्सीडाइज हो जाएगा? कीटोन में। अब साथ में टेम्परेचर भी है, तो इसकी वजह से यहां पर कौन सा प्रोसेस कंप्लीट होगा? डीकार्बोक्सिलेशन, विकार्बोक्सिलीकरण, डीकार्बोक्सिलेशन प्रोसेस होगा। क्यों होगा ऐसा? क्योंकि COOH के अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच है, तो अगर कार्बोक्सिलिक एसिड के अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच हो तो वहां पर हीट करने से डीकार्बोक्सिलेशन विकार्बोक्सिलीकरण हो जाता है। तो एक CO2 यहां से रिलीज हो जाएगा, ठीक है, ये बनेगा। इसके बाद फिर ये हीट करने पर क्या करेगा, अभी भी इसके अल्फा पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप, इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह जुड़ा हुआ है, तो एक CO2 इसमें से और रिलीज हो जाएगा और ये आपके पास फाइनल आंसर आएगा। तो आप देखें ऐसा इसमें आपको कौन सा दिखाई दे रहा है, कौन सा आंसर आएगा बेटा? थर्ड आंसर आ जाएगा। बात समझ में आएगी? प्रोसेस कौन सा यहां पर आपको समझाने की कोशिश की जा रही है, डीकार्बोक्सिलेशन, विकार्बोक्सिलीकरण। कार्बोक्सिलिक अम्ल के अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप हो तो डायरेक्ट हीट करने से डीकार्बोक्सिलेशन होता है। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप नहीं है तो डीकार्बोक्सिलेशन के लिए क्या लिया जाता है? सोडा लाइम लिया जाता है बेटा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, आपके पास एक compound है और डाइल्यूटेड HCl साथ में दिया हुआ है, तो पहले हम देखें रिएक्शन कौन सा होने वाला है। डाइल्यूटेड HCl आप इसमें ऐड करेंगे तो इस साइनाइड ग्रुप का क्या हो जाएगा? साइनाइड ग्रुप का क्या हो जाएगा बेटा? हाइड्रोलाइसिस हो जाएगा। तो साइनाइड ग्रुप के हाइड्रोलाइसिस से आपको यहां पर क्या मिलने वाला है? ये मिलेगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है। अब आप देखें इसमें और क्या हो सकता है। इसको हीट भी किया गया है, इसके लिए ये अल्फा कार्बन है और अल्फा कार्बन पर कौन अटैच किया गया है बेटा? अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, इसका मतलब हीट करने से यहां से CO2 gas release हो जाएगी। तो Me CH2 CO ME, ये आपके पास आंसर आएगा। कौन सी गैस रिलीज हो गई? CO2 gas इसमें से रिलीज हो जाएगा बेटा। अब इस प्रोडक्ट के लिए आपको ये चेक करना है, ये P product आपके पास है बेटा। P gives positive iodoform test. आप देखें यहां पर इसको चेक कर सकते हैं आप लोग, क्या शो कर रहा है ये? पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट, क्योंकि ये मिथाइल कीटोन है और methyl ketone positive iodoform test show करता है। And negative test with Fehling solution, Fehling विलियन के साथ ऋणात्मक परीक्षण, बिल्कुल सही है। कीटोन फेहलिंग सॉल्यूशन से किसी तरह से कोई रिएक्ट नहीं करता है, तो आपके पास ये है पी आयोडोफॉर्म के साथ पॉजिटिव, फेहलिंग विलियन के साथ नेगेटिव, बिल्कुल सही है। P gives negative iodoform test, ये तो गलत हो गया क्योंकि आयोडोफॉर्म टेस्ट पॉजिटिव है। P gives positive Lucas test, Lucas test के लिए आपके पास क्या होना चाहिए? अल्कोहल, वो भी ऐसा कुछ भी नहीं है यहां पर। P gives positive test with sodium bisulphite, ये तो सही है, लेकिन साथ में क्या है? Ammonium nitrate solution, ammonium nitrate solution, तो यहां पर ये पॉजिटिव नहीं होगा, ये भी आपका आंसर रॉन्ग हो गया। आपके पास आंसर क्या आया बेटा? फर्स्ट आपके पास आंसर आ गया, ये रिएक्शन आपको समझ में आ गई होगी। Fourth question, which is most suitable reagent for following conversion. एक रूपांतरण आपको दिया गया है, एक कन्वर्जन आपको दिया गया है, इसके लिए कौन सा सूटेबल रिएजेंट है? देखें हो क्या रहा है। डबल बॉन्ड अनअफेक्टेड है, डबल बॉन्ड पर किसी तरह से कोई रिएक्शन नहीं होनी चाहिए, ऐसा रिएजेंट हमें सेलेक्ट करना है। मिथाइल कीटो ग्रुप है और मिथाइल कीटो ग्रुप किसमें कन्वर्ट हो रहा है बेटा? कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, तो कहीं ना कहीं यहां पर ऑक्सीडेशन की बात हो रही है। तो हम देखते हैं इसमें क्या लिया जा सकता है। क्या टॉलन रिएजेंट इसमें काम आएगा? मिथाइल कीटो ग्रुप में टॉलन रिएजेंट यूज नहीं होता है बेटा।
जिंक अमलगम और HCl use हो सकता है क्या? अगर आप इसको यूज करेंगे, इस सेकंड को इसमें अगर मैं यूज करता हूं सेकंड ऑप्शन को, तो आप देखें ये इसमें कन्वर्ट नहीं होने वाला है। ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? CH2 CH3 में कन्वर्ट हो जाएगा सेकंड ऑप्शन की प्रेजेंस में। तो ऐसा तो नहीं है, तो ये आंसर भी आपका नहीं हो सकता है। I2 प्लस NaOH के बारे में हम बात करते हैं। I2 प्लस NaOH के बारे में हम बात करते हैं बेटा, ये आंसर नहीं है हमारा, ये हमने चेक कर लिया, ये भी आंसर नहीं है, चेक कर लिया। I2 प्लस NaOH कौन सी रिएक्शन होगी बेटा? आयोडोफॉर्म। कौन सी रिएक्शन होगी? आयोडोफॉर्म। देखें इसमें अगर मैं I2 प्लस NaOH ऐड करूंगा तो क्या होगा? यहां आयोडोफॉर्म टेस्ट हो सकता है ना, तो क्या होगा देखें ध्यान से, CH3 CH double bond CH, ठीक है, CH2 CO ONA plus, ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? आयोडोफॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा CHI3। और अगर मैं इसका, अगर मैं इसका एसिडिफिकेशन करवा देता हूं, एसिडिफिकेशन अगर मैं इसमें करवा देता हूं तो मेरे पास यहां पर क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा, और यही हमें चाहिए, यानी कि ये लिया जा सकता है। क्वेश्चन क्या है? निम्न रूपांतरण के लिए उपयुक्त अभिकर्मक, most suitable reagent for following conversion. तो ये बनेगा, H प्लस मिला के हम कन्वर्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। KMnO4 इसमें प्रॉब्लम करेगा, क्या प्रॉब्लम करेगा? KMnO4 इस डबल बॉन्ड का ऑक्सीडेशन कर देगा। KMnO4 क्या करेगा? डबल बॉन्ड का बेटा ऑक्सीडेशन कर देगा। जब आपको ये अच्छी तरह से पता है, इसमें अगर आप एसिडिक मीडिया KMnO4 ऐड करते हैं तो ये वाला जो कार्बन है ये कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, ये कार्बन भी कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो क्वेश्चन कह रहा है डबल बॉन्ड पर किसी तरह से कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, तो ये आंसर भी नहीं हो सकता। तो मोस्ट सुटेबल आंसर आपके पास कौन सा रहा? Iodoform test. नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, फिफ्थ क्वेश्चन। आपको दो कॉलम दिए हैं, एक कॉलम रिएक्शन के लिए है, दूसरा रिएजेंट के लिए है। आपको देखना है कि इस रिएक्शन को कंप्लीट करने के लिए इनमें से कौन से रिएजेंट सूटेबल रहेंगे। पहले पार्ट को देखें, CHO CH3 में कन्वर्ट हो रहा है, तो हमारे माइंड में क्या आना चाहिए? हमारे माइंड में आना चाहिए Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction. तो ऐसा कुछ इसमें है क्या? देखो ये रहा, क्लीमेंशन रिडक्शन बिल्कुल मैच हो रहा है। ए के साथ थर्ड आएगा बेटा, आप देखें यहां ए के साथ फर्स्ट है, ये आंसर नहीं हो सकता, यहां ए के साथ सेकंड है, ये आंसर नहीं हो सकता, मतलब आपको थर्ड और फोर्थ में से कोई एक आंसर मिलेगा और वो आपको कैसे पता लगेगा? सेकंड रिएक्शन से। देखें सी एच ओ किसमें कन्वर्ट हो रहा है? सी ओ ओ नेगेटिव में, यानी कि ऑक्सीडेशन हो रहा है इन एल्कलाइन मीडिया। एल्डिहाइड का ऑक्सीडेशन हो रहा है कौन से मीडिया में? एल्कलाइन, क्षारीय माध्यम में बेटा। तो ऐसा कौन सा है, आप देखें ध्यान से इसके अंदर जो ऑक्सीडेशन कर सकता हो इसका, ये रहा टॉलेंस रिएजेंट। तो इसमें कौन मैच कर जाएगा? फर्स्ट। तो ए में थर्ड है, बी में फर्स्ट है, ए में थर्ड है, बी में फर्स्ट है, ए में थर्ड है, बी में फोर्थ है, तो ये आंसर भी नहीं हो सकता। बाकी दोनों भी हम चेक कर लेते हैं। आंसर तो हमारा मिल गया हमें, आंसर तो हमारा मिल चुका है बेटा, फिर भी चेक कर लेते हैं। यहां देखें आप क्या हो रहा है, एल्डिहाइड किसमें कन्वर्ट हो रहा है? टू डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा है। एल्डिहाइड टू डिग्री अल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा है, नो डाउट इसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट यूज किया गया होगा। सी में सेकंड पार्ट है, आप देखें यहां पर बिल्कुल करेक्ट है। यहां पर एल्डिहाइड ग्रुप अल्कोहल में कन्वर्ट हो रहा है, रिडक्शन अपचेन की बात की जा रही है, तो आप देखें इसके अंदर कौन सा पार्ट आएगा? सोडियम बोरोहाइड्राइड एल्डिहाइड ग्रुप को अल्कोहल में रिड्यूस कर देता है, तो ये बिल्कुल सही है। आंसर आपका क्या आ गया बेटा? थर्ड आंसर आ गया, बिल्कुल सही है। Sixth, which of the following represent correct synthesis? सही मुख्य संश्लेषण किसमें है? देखें क्या हो रहा है, यहां पर साइनाइड है और आपको क्या दिया है, ये क्या है बेटा? डाइबॉल एच। ये क्या है? डाइबॉल एच है बेटा, डाई आइसोब्यूटाइल एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ये साइनाइड को पहले किसमें कन्वर्ट करेगा? C S three C H double bond C H C H two C H two, और जो साइनाइड है उसे इस तरह से इमाइन में कन्वर्ट कर देगा। और जब आप इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो ये यहां से हाइड्रोलाइज हो जाएगा, इसके पास ऑक्सीजन आ जाएगा, तो ऑक्सीजन आने से किसमें कन्वर्ट हो गया बेटा? एल्डिहाइड में, यानी कि ये बिल्कुल करेक्ट है। यहां पर भी वही सेम कंडीशन है, तो ये रिमूव हो जाएगा, ये रिमूव होगा, यहां पर भी हाइड्रोजन आएगा, यहां पर भी हाइड्रोजन आएगा, तो इसके साथ जो साइड में प्रोडक्ट बनेगा वो C two H five O H होगा बेटा, C two H five O H.
तो ये भी आपके करेक्ट दिया हुआ है। थर्ड देखें, सोडियम बोरोहाइड्राइड इसका रिडक्शन करता है, सोडियम बोरोहाइड्राइड इसका रिडक्शन करेगा बेटा, इसका रिडक्शन नहीं करेगा। क्लियर है? तो सोडियम बोरोहाइड्राइड जब इसका रिडक्शन करेगा तो आपको पहले क्या मिलेगा, C S three C H O H C H two C O O C two H five. Sodium borohydride इसको रिड्यूस कर रहा है। उसके बाद हाइड्रोलाइसिस दे रखा है, तो हाइड्रोलाइसिस किसका होगा, ईस्टर ग्रुप का हो जाएगा। अगर हम ईस्टर ग्रुप का हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से आंसर मिलने वाला है बेटा। तो क्या ये और ये मैच कर रहा है? बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा है। It means ये आंसर जो इसके अंदर प्रोडक्ट दिया है गलत है। क्वेश्चन क्या है, which of the following represent correct synthesis, कौन सा सही मुख्य संश्लेषण आपको बता रहा है? तो फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट बता रहा है, सेकंड बिल्कुल करेक्ट बता रहा है, तो इस बेस पर आपका आंसर कौन सा होगा बेटा? सेकंड आंसर होगा। सिक्स्थ में आंसर क्या जाएगा आपका? सेकंड आंसर जाएगा। Seventh, when aspirin is heated with NaOH aqueous the product, जब एस्पिरिन को NaOH aqueous के साथ गर्म करते हैं तो उत्पाद आपको चेक करना है। ये है एस्पायरिन, इसकी रिएक्शन किसके साथ करवानी है? NaOH के साथ, वो भी एक्वस है। तो ये ईस्टर ग्रुप है, देखो ध्यान से, ईस्टर ग्रुप का एसिडिक मीडिया में भी हाइड्रोलाइसिस होता है और एल्कलाइन मीडिया में भी हाइड्रोलाइसिस होता है। एस्टर समूह अम्लीय और क्षारीय दोनों माध्यम में जल अपघटित हो जाते हैं। एसिडिक मीडिया में कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है और एल्कलाइन मीडिया में क्या बनता है बेटा? सोडियम सॉल्ट। अगर NaOH है, KOH है तो पोटेशियम सॉल्ट बनेगा। तो यहां से इसका हम क्या करेंगे? हाइड्रोलाइसिस करेंगे। यहां तो आ जाएगा OH और ये वाला पार्ट किसमें कन्वर्ट होगा? सोडियम सॉल्ट में, CH3COONa। बात समझ में आ रही है? ये यहां पर आएगा आपके पास H और ये वाला पोर्शन किसमें कन्वर्ट होगा? Sodium salt. अब यहां देखो, कार्बोक्सिलिक एसिड भी तो इसके साथ रिएक्ट करेगा, ये इसके साथ एसिड बेस्ड रिएक्शन शो करेगा, तो यहां पर आपको मिलेगा इस तरह से।
तो अब आप देखें आपके पास क्या बन रहा है, ध्यान से देखें आप। सोडियम एसीटेट, सोडियम एसीटेट सब जगह दिया हुआ है तो सही है बेटा, सोडियम एसीटेट तो सब जगह दिया हुआ है, अब पता ही नहीं चला कुछ भी। इसके बाद ये जो प्रोडक्ट है आपके पास, ये प्रोडक्ट कैसा है, अगर मैं इसमें नेम नंबरिंग करूं one two three four five six, two hydroxy, two hydroxy होना चाहिए, तो मिथाइल सैलिसिलेट नहीं हो सकता। और आगे चलें, वन टू डाई कार्बोक्सी बेंजीन, ये भी नहीं हो सकता। Two two dihydroxy benzene, two two dihydroxy benzene भी नहीं हो सकता। टू हाइड्रोक्सी सोडियम बेंजोएट, बिल्कुल सही है, टू हाइड्रोक्सी सोडियम बेंजोएट बनेगा, बन रहा है ना आपके सामने। तो आपका आंसर क्या जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा sodium acetate and two hydroxy sodium benzoate, ये आपके पास रिजल्ट है, ठीक है। Eighth, phenol and ethanol can be distinguished by, phenol और इथेनॉल को किसके द्वारा विभेदित किया जा सकता है बेटा, किसके द्वारा? क्या रेड लिटमस काम में आएगा? बिल्कुल नहीं। सोडियम बाइकार्बोनेट ना तो फिनॉल से रिएक्ट करेगा ना इथेनॉल से रिएक्ट करेगा, ये भी नहीं आ सकता। FeCl3 बिल्कुल करेक्ट, फिनॉल FeCl3 के साथ रिएक्ट करता है और वॉयलेट कलर शो करता है बेटा। C six H five O H FeCl3 के साथ रिएक्ट करता है, ये एक कॉम्प्लेक्स बनता है और ये कॉम्प्लेक्स वॉयलेट कलर का होता है, बैंगनी रंग का होता है, लेकिन इथेनॉल ऐसा कुछ भी नहीं करता है। सोडियम, सोडियम के साथ फिनॉल भी रिएक्ट करता है और सोडियम के साथ अल्कोहल भी रिएक्ट करता है, ये आंसर नहीं हो सकता। आपके पास करेक्ट आंसर कौन सा आ जाएगा? FeCl3। नाइन्थ क्वेश्चन, आपको पहले इसमें ओजोनोलाइसिस करवाना है। इसका ओजोनोलाइसिस करवाएंगे तो दोनों साइड में ऑक्सीजन ऐड करेंगे। पहला प्रोडक्ट तो यहां दे रखा है, ए आपके पास क्या आएगा? C S three C H O, ये ए होगा बेटा। और इसका क्या करवाना है? रिडक्शन करवाना है। इसका रिडक्शन करवाएंगे तो C S three C H two O H आपके पास आंसर आएगा। तो ऐसा कहां पर दिया हुआ है? सेकंड आंसर, कौन सा आंसर आ गया बेटा? सेकंड आंसर आपका आ गया है।
Tenth question, identify S in the following reaction. इस अभिक्रिया में आपको एस फाइंड आउट करना है, ये क्या है ये पता लगाना है। देखें इस रिएक्शन को ध्यान से देखें बेटा, यहां पर आप देख पा रहे हैं ये हाइड्रोजन एसिडिक है बेटा। क्यों? क्योंकि अगर मैं इस हाइड्रोजन को रिमूव करूंगा तो यहां नेगेटिव चार्ज आएगा जो इसको एरोमेटिक कैरेक्टर देगा। तो इसका मतलब है जब आप इसकी रिएक्शन करवाएंगे तो ये P इस H के साथ रिएक्ट करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? बेंजीन में। और आपको यहां पर जो ये मिलेगा ये क्या मिलेगा? इस तरह का, ये P है बेटा। अब ये as a nucleophile, as a nucleophile इस पर अटैक करेगा और इसको यहां से यहां ट्रांसफर करेगा। As a nucleophile, nucleophilic addition reaction हो रही है। क्या मिलेगा आपको इसमें? इसके ऊपर अटैक होगा तो यहां एक सी एस थ्री है, यहां भी एक सी एस थ्री है और यहां पर आएगा ओ नेगेटिव, ओ नेगेटिव। अब हम क्या कर रहे हैं, इसमें एसिड ऐड कर रहे हैं। तो जब आप इसमें S three O plus add करेंगे तो आपके पास प्रोडक्ट क्या होगा? ये प्रोडक्ट आएगा। तो ये तो हो गया आपके पास P, P की रिएक्शन जब इसके साथ करवाएंगे तो ये आपके पास हो जाएगा Q, Q में जब आप ये ऐड करेंगे तो ये आपके पास क्या बन जाएगा? R। अब आपको क्या करना है, H plus के साथ इसे यानी कि एसिडिक मीडिया में अल्कोहल को हीट करेंगे। जब अल्कोहल को एसिडिक मीडिया में हीट करते हैं तो डिहाइड्रेशन होता है। जब आप करेंगे इसमें तो यहां पर एक हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन और ये OH रिलीज हो जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा S। ध्यान से दोबारा सुने बेटा, इस compound में ये हाइड्रोजन एसिडिक है क्योंकि जैसे ही आप इस एसिडिक हाइड्रोजन को रिमूव करेंगे यहां पर एरोमेटिक कैरेक्टर डेवलप हो जाएगा और पीएच उस एसिडिक हाइड्रोजन से रिएक्ट करके किसमें कन्वर्ट हो गया? बेंजीन में। ये पी एनायन है, ये एनायन इस पर न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो कर रहा है। न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, नाभिक स्नेही योग हो रहा है। जब ये नाभिक स्नेही योग करेगा, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन करेगा, तो ये Q बनेगा आपके पास एक एनायन, और एसिडिक मीडिया में ये एनायन अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा।
तो ये आर बन गया। अब इस अल्कोहल को आप जब इस कंडीशन में यूज करेंगे तो क्या होगा? डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल का निर्जलीकरण होगा। इसके डिहाइड्रेशन में यहां से OH और यहां से H जाएगा तो यहां एक डबल बॉन्ड बन जाएगा, ये आंसर आ जाएगा। आंसर क्या आ गया आपके पास? फोर्थ आंसर आ गया बेटा। ठीक है बेटा, नेक्स्ट हम इसमें क्वेश्चन चेक करते हैं इलेवेंथ। इसमें आपको फाइंड आउट करना है X is a compound that form azo dye with benzene diazonium chloride in faintly basic medium, hence the product P, X and Y. Y भी आपको बताना है और P भी आपको बताना है, ये सारे आपको बताने हैं। चलो इसके लिए हम देखते हैं, सॉल्व करके देखते हैं क्या हो सकता है इसके अंदर। ये है आपके पास, यहां पर OCS3 है और इसकी रिएक्शन हो रही है PH CH double bond CH2 HF के साथ, इसमें देखते हैं। फिर उसके बाद O2 platinum, फिर H plus temperature. ठीक है, चलो देख लेते हैं। तो ये आपको क्या प्रोवाइड करवाएगा बेटा? PH CH CS3 positive carbocation electrophile. क्या प्रोवाइड करवा रहा है? इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल इसके साथ कौन सी रिएक्शन शो करेगा? Electrophilic substitution reaction. कौन सी रिएक्शन बेटा? Electrophilic substitution reaction. और कहां पर होगा ये? पैरा पोजीशन पर, क्योंकि पैरा पोजीशन लेस क्राउडेड है। तो आपको यहां पर जो आंसर मिलने वाला है वो OCS3 और यहां पर आ जाएगा आपके पास CH PH CS3। ये P मिल गया बेटा आपको। अब इसमें ऐड करना है ऑक्सीजन विद प्लेटिनम कैटालिस्ट। आप याद करो आपने फिनॉल वाला जो चैप्टर पढ़ा था, methods of preparation of phenol, वहां पर क्यूमीन थी आपके पास और क्यूमीन से फिनॉल बनाया गया था, बनाया था। क्यूमीन आपके पास आइसोप्रोपाइल बेंजीन होता है, वहां पर एक अल्फा हाइड्रोजन है, वो सेम कंडीशन यहां पर भी है। यहां पर भी आपके पास ये एक अल्फा हाइड्रोजन है, यहां देखें तो जब इस कंडीशन को अप्लाई करेंगे तो यहां पर भी वही सेम कंडीशन क्यूमीन वाली अप्लाई हो जाएगी।
O C S three C P H C S three, जैसा क्यूमिन में था बिल्कुल उसी प्रोसेस को यहां पर अप्लाई करवाया गया है बेटा। अब आप इसमें क्या करेंगे, H प्लस ऐड करेंगे। तो जैसे हमने क्यूमीन से क्या बनाया था, फिनॉल प्लस एसीटोन बनाया था, वही सेम प्रोसेस इसमें होने वाला है। O C S three यहां पर आ जाएगा O H plus P H C O C S three. याद करो बेटा, ये पूरा प्रोसेस वहीं से लिया है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन कर दिया इसके अंदर। तो ये इनमें से आप कंडीशन थी, इसमें कंडीशन थी बेटा, कंडीशन देख लें एक बार आप। X is a compound that form azo dye with benzene diazonium chloride. तो ये वो compound है X, फिनॉल है, और फिनॉल बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड के साथ कपलिंग रिएक्शन, युग्मन अभिक्रिया दर्शाता है। ये X हो गया, ये Y हो गया बेटा। ध्यान से देख लो इनकी स्ट्रक्चर को। अब अब अपने ऑप्शन को फाइंड आउट करना है। ऐसी स्ट्रक्चर P जो है वो किसमें मिल रही है आपको? दो जगह मिल रही है। ऐसा स्ट्रक्चर आपको यहां मिल रहा है, ये रहा, और लास्ट आपके पास यहां है। आंसर कौन सा आ रहा है बेटा आपके पास? फर्स्ट आंसर आ रहा है। कौन सा आंसर आ रहा है बेटा? फर्स्ट आंसर आ रहा है। Twelfth, what is the final product of the following reaction? निम्न अभिक्रिया का अंतिम उत्पाद आपको बताना है। हाइड्रोलाइसिस कर रहे हो बेटा, ये एसिडिक मीडिया में ईथर ग्रुप का भी हाइड्रोलाइसिस होता है और ईस्टर ग्रुप का भी हाइड्रोलाइसिस हो जाता है। तो यहां आएगा OH, यहां भी OH और यहां आएगा COOH प्लस में वहां बनेगा CH3OH 2 मोल्स, और एक यहां से भी आपको मिलेगा CH3OH टोटल 3 मोल्स। अब इसको आप देखें, इसमें से वाटर मॉलिक्यूल मैं अगर रिलीज कर दूंगा तो मेरे पास यहां पर कुछ ऐसा आंसर आ जाएगा। अल्फा, अल्फा पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, और जब मैं इसको हीट करूंगा, जब मैं इसको हीट करूंगा यहां से डीकार्बोक्सिलेशन होगा, आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा? थर्ड। बात समझ में आ रही है? ईथर है, एसिडिक मीडिया में हाइड्रोलाइज हो जाएगा, ईस्टर है, एसिडिक मीडिया में हाइड्रोलाइज हो जाएगा, ये अनस्टेबल कंपाउंड बनेगा, वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होगा, बीटा कीटो एसिड बन गया। क्या बन गया? बीटा कीटो एसिड, जो हीट करने पर डीकार्बोक्सिलेट हो जाता है और आपको क्या आंसर प्रोवाइड करवाता है? थर्ड आंसर बेटा। Thirteen, what is the final product of the following reaction? निम्न अभिक्रिया का अंतिम उत्पाद क्या है? ये आपको क्या दे रखा है? इसका मतलब है आपके पास है NaOH plus Br2, यही तो है। और ये कंडीशन जब आप इसके साथ अप्लाई करेंगे तो यहां पर एसिड बेस रिएक्शन होगा। देखें बेटा, COO minus acid base reaction होने वाला है यहां तो। अच्छा, और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है बेटा इसके अंदर? आप देखें ये कंडीशन जब आप इस पर अप्लाई करेंगे तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? हॉफमान डिग्रेडेशन, हॉफमान निम्नीकरण अभिक्रिया हो जाएगी। तो यहां पर क्या अटैच हो जाएगा? NH2। अब मैं अगर इसमें H plus ऐड कर दूंगा तो मुझे ऐसा आंसर मिलेगा, ऐसा आंसर मुझे मिलेगा। तो ऐसा आंसर आपको कहां दिया गया है? थर्ड ऑप्शन में दिया गया है। सही है बेटा। अब आपके पास इसमें एक पैराग्राफ है। पैराग्राफ में आप देख पा रहे हैं one two diol are oxidised to ketone और aldehyde by periodic acid. Periodic acid react with diol to form a cyclic intermediate. इस तरह का एक साइक्लिक इंटरमीडिएट बनता है। ये साइक्लिक इंटरमीडिएट तभी बन सकता है जब दोनों OH सेम साइड में प्रेजेंट हो। सिस डाइऑल अगर आपके पास है तभी ये इंटरमीडिएट बनेगा। ट्रांस डाइऑल अगर होगा तो वहां पर ये इंटरमीडिएट नहीं बनेगा। सिस डाइऑल होना चाहिए। डाइऑल कैसा होना चाहिए बेटा? सिस। कब? जब आपको कोई स्टीरियोकेमिस्ट्री का क्वेश्चन दिया जाता है। The reaction takes place because iodine in a is in a highly positive oxidation state, so it readily accept electron when the intermediate breaks down. ये इंटरमीडिएट बना है, ये इंटरमीडिएट जब ब्रेक डाउन होगा तो आप देख पा रहे हैं यहां से ये बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, तो ये पोर्शन और ये पोर्शन एल्डिहाइड और कीटोन में कन्वर्ट हो रहे हैं। अब इसके बेस पर हमें क्या करना है, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। चलो देखते हैं बेटा, पहला पार्ट देखें। पहले पार्ट में आप क्या कर पा रहे हैं, Br2 सनलाइट, कौन सी रिएक्शन? फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, मुक्त मूलक प्रतिस्थापन।
ये लो, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन हो गया, ये बना ए। उसके बाद आपके पास है अल्कोहलिक KOH। अल्कोहलिक KOH कौन सी रिएक्शन करेगा बेटा? ये E2 रिएक्शन करेगा, एल्कीन बन जाएगा, बनेगा ना बेटा? ठीक है, ये लो, ये आपके पास आ गया बी। एल्कीन में OSO4 दिया और उसके बाद HiO4 दिया है, तो ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड का यूज कब करते हैं हम? सिस डाइऑल बनाने के लिए करते हैं। किसको बनाने के लिए? सिस डाइऑल को बनाने के लिए करते हैं बेटा। ये सिस डाइऑल बन गया, ये आपके पास आ गया सी बेटा। Osmium tetraoxide cis diol formation करता है, Baeyer's reagent cis diol formation करता है बेटा। ठीक है, आगे देखें, अब इसमें जब आप HiO4 ऐड करोगे तो ये बॉन्ड यहां से ब्रेक होगा, ठीक है, ये दोनों ग्रुप किसमें कन्वर्ट होंगे? कार्बोनाइल ग्रुप में कन्वर्ट होंगे। दोनों किसमें कन्वर्ट होंगे? कार्बोनाइल में। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं कि इसके साथ मैं एक OH अटैच कर दूं, इसके साथ मैं एक OH अटैच कर दूं, तो जब ये ब्रेक हो, याद रखने का तरीका है बेटा ये, ठीक है। तो आप देखें आपके पास क्या बनेगा, ब्रेक हो जाएगा ये, यहां से ये ब्रेक हो जाएगा, तो आपको मिलेगा यहां पर एक CH3 है और इसके साथ दो OH आ रहे हैं, आ रहे हैं बेटा, ये याद रखने का तरीका है। इसके पास यहां पर भी दो OH आ जाएंगे, तो इसमें से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज कर दो, एल्डिहाइड बन जाएगा, इसमें से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज करोगे तो कीटोन बन जाएगा। तो ऐसा कौन सा आएगा बेटा? आपको पूछा है डी, आइडेंटिफाई डी, तो डी ऐसा तो नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, क्योंकि दोनों कीटोन हैं। और मैं यहां क्या बता रहा हूं आपको, यहां एल्डिहाइड बनेगा, ऊपर कीटोन बनेगा, ये आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ जाएगा? फोर्थ आंसर आ जाएगा। Fifteenth, which of the following will not form, will not form बेटा, कौन सा नहीं बनेगा? तो अब देखो, जब आप इसमें HiO4 ऐड करेंगे, ये वाला पोर्शन किसमें कन्वर्ट होगा? HCHO में। ये CO किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? CO2 में। और ये बीच वाले जो CHO हैं ये किसमें कन्वर्ट होंगे? HCOOH में। लास्ट वाला CH2OH किसमें कन्वर्ट होगा? HCHO में। नॉट फॉर्म, ये तो बन रहा है, ये आंसर आ गया। CO2 भी बन रहा है और ये भी बन रहा है। आंसर क्या आ गया? Methyl alcohol. मिथाइल अल्कोहल इस रिएक्शन में आपको नहीं मिलने वाला है।
16, which of the following compound will not react with HIO4। मैंने क्या कहा था, HIO4 से रिएक्ट करने के लिए कैसा स्ट्रक्चर चाहिए? सिस डाइऑल चाहिए बेटा। ये सिस है, ये रिएक्ट करेगा, ये सिस है, रिएक्ट करेगा, ये भी सिस है, रिएक्ट करेगा, ये ट्रांस है, तो ये आपका आंसर आ गया बेटा। नहीं करेगा, नॉट रिएक्ट पूछा आपसे, तो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ तो रिएक्ट करेंगे, सिस कंडीशन है, ये सिस है, ये भी सिस डाइऑल है, ये भी सिस डाइऑल है, ये ट्रांस डाइऑल है, और ट्रांस डाइऑल HiO4 के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, क्योंकि हमने पैराग्राफ में पढ़ा HiO4 से रिएक्ट करने के लिए इंटरमीडिएट साइक्लिक स्ट्रक्चर बनेगी, वो तभी पॉसिबल है जब दोनों OH सेम डायरेक्शन में प्रेजेंट हो। एक और पैराग्राफ है, A more widely used method for locating the double bond of alkene involve the use of ozone। ठीक है, ओजोनोलाइसिस डबल बॉन्ड की पोजीशन को फाइंड आउट करने के लिए किया जाता है, तो उसी से रिलेटेड आपका पैराग्राफ है बेटा। ठीक है, ओजोनोलाइसिस में ऑक्सीडेटिव ओजोनोलाइसिस भी होता है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस भी होता है। आपका अगर ऑक्सीडेटिव है तो Zn use नहीं करना है, और अगर रिडक्टिव है तो Zn के साथ H2O use कर सकते हैं। ठीक है, तो इससे रिलेटेड हमारा क्वेश्चन है, देख लेते हैं हम। An organic compound A on hydrogenation gives compound B on ozonolysis, A on ozonolysis gives methanal and, बस ये आपको आंसर देगा बेटा, ये आपको आपका आंसर दी जाएगा। पहली कंडीशन, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला किसमें मैच हो रहा है बेटा? C five H eight, three two five six eight, इसमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मैच हो रहा है, इसमें नहीं हो रहा, ये तो आंसर ही गलत हो गया, ये भी आंसर नहीं हो सकता, इसमें मैच हो रहा है, दो जगह C five H eight match हो रहा है। अब आप देखें, एक तो मिथेनल बनना चाहिए और एक टू कीटो प्रोपेनल बनना चाहिए, इससे तो कभी नहीं बनेगा, ये आंसर भी नहीं आएगा। आंसर पता लग गया, डायरेक्ट ये गया। अगर आप करना चाहें तो यहां से इसको ब्रेक करेंगे तो ये मिथेनल बन जाएगा, यहां से ब्रेक करेंगे ये मिथेनल बन जाएगा, और जो रिमेनिंग पार्ट होगा C S three double bond O और C H O, one two three, two keto propanal, simple answer first आ गया। अगर क्वेश्चन पेपर में आपको कहीं कोई मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दिया है तो एक बार मॉलिक्यूलर फॉर्मूला के बेस पर चेक कर लें कौन सा ऑप्शन रिजेक्ट हो रहा है और कौन सा एक्सेप्ट हो रहा है।
Next question, simple ozonolysis. देखिए बेटा, C nine, one two three four five six seven, ये तो पहले रिजेक्ट हो गया। One two three four five six seven eight nine, ये तो यहां तक तो सी नाइन है। एच फोर्टीन चेक करो, इसमें थ्री प्लस थ्री सिक्स, उसके बाद seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen, ये मैच कर रहा है इसके साथ। यहां देखें ये भी मैच कर जाएगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये मैच नहीं करेगा क्योंकि दो डबल बॉन्ड आ रहे हैं, यहां एक डबल बॉन्ड था तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला मैच ही नहीं करेगा। इन दोनों में से करना है। अगर मैं इसका ओजोनोलाइसिस करता हूं तो मेरे को आंसर क्या मिलेगा, देखें जरा, ये मिलेगा। और अगर मैं इसका ओजोनोलाइसिस करता हूं तो मेरे पास आंसर होगा ये, ऐसा आंसर होगा बेटा। हमारे पास ये आंसर होना चाहिए। तो ये किससे मिल रहा है, इससे मिल रहा है। आंसर कौन सा आ गया आपका, सेकंड आंसर आ गया। ये तो ऑक्सीडेटिव है, ये ऑक्सीडेटिव है, Zn नहीं है बेटा इसमें, Zn नहीं है, ये सिंपल, इसको हटा दें, ये कार्बन और ये कार्बन किसमें कन्वर्ट हो जाएंगे, COOH में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो ऑक्सीडेटिव कंडीशन एक ही जगह दे रखी है, थर्ड, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। सेक्शन बी आपके पास देखें, सेक्शन बी के अंदर हमें जो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं उसकी बात करें बेटा। Which of the following reaction gives benzaldehyde, कौन सी अभिक्रिया, निम्न अभिक्रियाओं में से कौन सा बेंजल्डिहाइड देता है। ये जो सेक्शन है इसमें वन और more than one correct answer आपके हो सकते हैं। तो देखें आप, ये कौन सी रिएक्शन है बेटा, इटार्ड रिएक्शन है। और इटार्ड रिएक्शन किसको बनाता है, बेंजल्डिहाइड को बनाता है। ये कौन सी रिएक्शन है, गाटरमान कॉच रिएक्शन है। गाटरमान कॉच रिएक्शन भी किसकी फॉर्मेशन करता है, बेंजल्डिहाइड की फॉर्मेशन करता है। ये कौन सी रिएक्शन है, रोजेनमुंड रिडक्शन है। रोजेनमुंड रिडक्शन भी क्या करता है, बेंजल्डिहाइड की फॉर्मेशन करता। तीनों नेम रिएक्शन है, तीनों से ही benzaldehyde. Which of the following reaction gives benzaldehyde, तीनों में यानी कि फर्स्ट भी आपका आंसर है, सेकंड भी है और थर्ड भी है, तीनों आंसर आ जाएंगे।
सेकंड क्वेश्चन, कौन सी रिएक्शन लग रही है बेटा? ये राइमर टीमान रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन है? राइमर टीमान रिएक्शन है। इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको क्या मिलेगा? डाइक्लोरोकार्बीन, इलेक्ट्रोफाइल मिलेगा बेटा। राइमर टीमान रिएक्शन है तो एक तो डायरेक्ट सीधा सीधा आपके पास आंसर आएगा, इसके यहां पर और यहां पर क्या अटैच होगा? एल्डिहाइड ग्रुप अटैच होगा। Reimer Tiemann reaction with chloroform, aldehyde group formylation होता है। तो यहां पर और यहां पर आपके एल्डिहाइड ग्रुप अटैच हो सकते हैं। तो देखो ये एल्डिहाइड ग्रुप अटैच किया हुआ है, बिल्कुल ये आंसर तो आएगा, और इसमें फिलहाल कोई आंसर नहीं आ रहा है। अब हम दूसरा देखें, यहां पर, यहां पर मैं आपको बताता हूं, ठीक है। OH, KOH की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो चुका होगा? O नेगेटिव में कन्वर्ट हो चुका होगा, ठीक है। अब यहां पर ये, ये इलेक्ट्रॉन यहां ट्रांसफर होंगे, ये इलेक्ट्रॉन यहां ट्रांसफर होंगे, तो इस कार्बन पर कौन सा चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। नेगेटिव चार्ज आएगा तो वहां पर ये CCl2 रिएक्ट करेगा इसके साथ, तो आपको कैसा आंसर मिलेगा बेटा जी? CCl2 नेगेटिव चार्ज के साथ ये आएगा। और अगर मैं इसमें H प्लस एड, ये तो करना ही पड़ेगा, एल्कलाइन मीडिया है, एल्कलाइन मीडिया में फिनॉल नहीं मिलता आपको कभी भी, लास्ट में H प्लस ऐड करना पड़ता है, वो चाहे गिवन हो या नहीं हो, ये आपको ध्यान ही रखना पड़ता है। CHCl2, ये आंसर एक और आ रहा है बेटा, ऐसा कुछ है, ये रहा। तो इस रिएक्शन में आपको फर्स्ट आंसर भी मिलेगा और आपको थर्ड आंसर भी मिलेगा, दोनों मिलेंगे बेटा। ये मेजर नहीं है लेकिन मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इन ए रिएक्शन सीक्वेंस, एक अभिक्रिया क्रम आपको दिया है, कोल्ड डाइल्यूटेड KMnO4 के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो ये कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? डाईहाइड्रॉक्सिलेशन। डाईहाइड्रॉक्सिलेशन, दो OH अटैच होंगे और वो भी कौन सी डायरेक्शन में? सेम डायरेक्शन, सिस। तो इसमें वैसे कोई सिस वगैरह दिया नहीं हुआ है। डाईहाइड्रॉक्सिलेशन, ये ए, ये ए बिल्कुल यही है, ठीक है। HiO4, अभी थोड़ी देर पहले हमने क्वेश्चन सॉल्व किया था, HiO4 इसको यहां से ब्रेक करेगा, इसको जब यहां से ब्रेक करेगा तो इस तरह का एक compound बनाएगा जिसको हम क्या कहेंगे, बी। ऐसा कहीं बन रहा है बेटा? देखो ध्यान से, देखो बेटा, क्या ये हो सकता है क्या? ये तो ए लिखा हुआ है और ये बन कौन सा रहा है, बी। तो ये आंसर तो नहीं हो सकता ना। ये बी है, क्या ऐसा है? ये भी आंसर नहीं हो सकता है। चलो बी का पता नहीं चल रहा। अब OH नेगेटिव आप जब इसमें ऐड करेंगे, OH नेगेटिव, एल्डोल रिएक्शन होगी। क्या होगी? एल्डोल रिएक्शन होगी बेटा। हम ऐसा करते हैं, इसको और इसको कनेक्ट करते हैं, इन दोनों को, इन दोनों को कनेक्ट करते हैं। क्यों? क्योंकि one two three four five six member ring आपको मिलेगी। तो ये यहां से यहां कन्वर्ट होगा, एक सिक्स मेंबर रिंग आपके पास जनरेट हो जाएगी। मैं इसको वन दे देता हूं, इसको टू, इसको थ्री, इसको फोर, इसको फाइव, इसको सिक्स। वन और सिक्स कनेक्ट हो जाएंगे, वन और सिक्स कनेक्ट हो गए। नंबर वन पर इस तरह से अटैच है और साथ में यहां क्या आएगा, OH भी आएगा, और नंबर फाइव पर एक सी डबल बॉन्ड ओ भी आएगा। आप देखो एल्डोल रिएक्शन में आपको क्या मिलता है, एल्डोल रिएक्शन में क्या मिलता है, beta hydroxy carbonyl compound. Aldol condensation में आपको क्या मिलता है, alpha beta carbonyl com unsaturated carbonyl compound. तो देखें ऐसा प्रोडक्ट मिलना चाहिए आपको सी। क्या सी ऐसा है? चेक करो, क्या सी ऐसा है? नहीं है। क्या गायब हो गया बेटा यहां से? ये सी एस थ्री था जो यहां पर नहीं है, ये भी नहीं है, यानी कि इसका एक ही आंसर होगा। मोर देन वन में वन और मोर देन वन, वन भी हो सकता है, मोर देन वन भी हो सकता है। आंसर क्या आ गया आपके पास? ए आ गया। कौन सी रिएक्शन है बेटा ये? एल्डोल रिएक्शन है, कंडेंसेशन नहीं है। When phenol is reacted with chloroform and NaOH followed by acidification, salicylaldehyde is obtained, Reimer-Tiemann reaction. Which of the following species is are involved in above mentioned reaction? तो बेटा अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको मैकेनिज्म बताया, एक बार मैं आपको और बता देता हूं। फिनॉल NaOH के साथ रिएक्ट करेगा तो इस तरह से एनायन में कन्वर्ट हो जाएगा। यहां एक हाइड्रोजन है और इन दोनों की रिएक्शन से क्या बनेगी? डाइक्लोरोकार्बीन। क्या बनेगी बेटा? डाइक्लोरोकार्बीन इलेक्ट्रोफाइल बनने वाला है। ये यहां जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन इस पर ट्रांसफर होंगे और ये इस पर अटैक कर देगा।
तो आपका जो रिजल्ट आना चाहिए वो कुछ ऐसा होना चाहिए बेटा, H C C L two negative ऐसा होना चाहिए। तो ऐसा कहीं है, ये रहा, ये रहा। अब हम क्या करेंगे, यहां से इसको हटाएंगे तो आपके पास आंसर क्या आएगा बेटा जी, O negative C H C L two, ये आंसर आएगा बेटा। तो ऐसा कौन सा है, फर्स्ट आंसर है। बात समझ में आ रही है? इसमें कौन सा आ गया, फर्स्ट भी आ गया। अच्छा, अब ऐसा, अब इसका थोड़ा, ये थोड़ा बनेगा कोई, इससे क्या बनेगा, हाइड्रोलाइसिस होकर के फाइनली आंसर आएगा आपके पास सैलिसिल एल्डिहाइड। तो ये तो नहीं मिलेगा और ये भी नहीं मिलेगा। तो इस क्वेश्चन में आपके पास आंसर क्या आया, first and second. Which of the following compound will give same alcohol in hydroboration oxidation है और कैटालाइटिक हाइड्रेशन है बेटा। दो चीजें आपके साथ एक साथ पूछी हुई हैं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन और उत्प्रेरकीय जलयोजन, दोनों की कंडीशन अलग-अलग होती है। कैटालाइटिक हाइड्रेशन जो है, उत्प्रेरकीय जलयोजन जो है वो कार्बोकैटायन के थ्रू चलता है, रीअरेंजमेंट कंडीशन भी अप्लाई करनी होती है, और hydroboration oxidation anti Markovnikov rule के अकॉर्डिंग वाटर मॉलिक्यूल को ऐड करने में हेल्प करता है। क्वेश्चन ये है, सेम अल्कोहल प्रोडक्ट बनने चाहिए, एक समान अल्कोहल। ये तभी हो सकता है जब एल्कीन कैसी हो, सिमेट्रिक हो, सममित हो। तो ये तो आंसर नहीं आएगा क्योंकि अनसिमेट्रिक है, ये आंसर आएगा क्योंकि सिमेट्रिक है, ये आंसर नहीं आएगा क्योंकि अनसिमेट्रिक है, ये आंसर आएगा क्योंकि सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक एल्कीन पर आप चाहे कैटालाइटिक हाइड्रेशन करवाएं, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करवाएं या ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन करवाएं, तीनों ही केस में सेम अल्कोहल फॉर्मेशन होता है, सेम अल्कोहल सिमेट्रिक एल्कीन के केस में। ठीक है, तो आंसर सेकंड भी है और आंसर फोर्थ भी है इसमें। Which of the following alcohol will react with copper? Copper के साथ कौन रिएक्ट करेगा? प्राइमरी अल्कोहल कॉपर के साथ हीट करने पर एल्डिहाइड में ऑक्सीडाइज हो जाता है, सेकेंडरी अल्कोहल कीटोन में कन्वर्ट हो जाता है, tertiary alcohol elimination reaction show करके एल्कीन में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम कहते हैं डिहाइड्रेशन, निर्जलीकरण। तो ये प्राइमरी अल्कोहल है, रिएक्ट करेगा। ये टर्सरी अल्कोहल है लेकिन इसमें डिहाइड्रेशन नहीं हो सकता, निर्जलीकरण नहीं हो सकता।
ये टर्शरी है, इसका डिहाइड्रेशन हो सकता है, यहां से और यहां से एच गायब करेंगे, एल्कीन बन जाएगा। ये सेकेंडरी अल्कोहल है, कीटोन बन जाएगा। Which of the following alcohol will react with, answer आएगा first, third and fourth. Second क्यों नहीं? क्योंकि इससे आप एल्कीन नहीं बना सकते। सेवंथ, कोई COMPOUND ए है। अब बेटा ऐसा कोई क्वेश्चन अगर आपको दिया जाए जिसमें ए बी सी आपको पूछे जा रहे हैं, तो आप इनमें से जो ए दिया है उसको लेके चलो कि अगर वो राइट होगा तो रिएक्शन कंप्लीट हो जाएगी, अगर वो रॉन्ग होगा तो रिएक्शन बीच में ही कहीं स्टॉप हो जाएगी। अब अगर मैं ये एक सही मानता हूं तो मेरा ये आंसर आ जाना चाहिए, और अगर ये सही नहीं होगा तो मैं इसको लेके चलूंगा, नहीं होगा तो फिर और कोई कंडीशन सोचेंगे। पहले इनको अपने को सोचना है, ठीक है। चलो देखते हैं, इसमें एचबीआर ऐड करो, एचबीआर ऐड करेंगे, कौन सी रिएक्शन होगी बेटा जी? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। कौन सी? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन, इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया होगी, ये बनेगा। अब इसमें आप क्या कर रहे हैं, NaHCO3, तो इस कॉम्बिनेशन से आपको क्या मिलेगा? OH नेगेटिव, NaOH बनेगा। OH नेगेटिव न्यूक्लियोफाइल है, और इसके साथ कौन सी रिएक्शन शो करेगा? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, ऐसा आएगा अल्कोहल, ठीक है। उसके बाद MnO2, MnO2 क्या है? सेलेक्टिव ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, चयनात्मक ऑक्सीकारक है। किसका सिलेक्शन करता है? बेंजाइलिक अल्कोहल का सिलेक्शन करता है, एलाइलिक अल्कोहल का सिलेक्शन करता है। वन डिग्री को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करेगा, टू डिग्री को कीटोन में कन्वर्ट करेगा, लेकिन कंपलसरी कंडीशन है अल्कोहल शुड बी बेंजाइलिक और एलाइलिक। ये अल्कोहल कैसा है? बेंजाइलिक है। इसमें अगर मैं MnO2 ऐड कर देता हूं तो मुझे कुछ इस तरह का आंसर मिलेगा। अब मैं देख लेता हूं, अगर ये ए सही है तो ये बी होना चाहिए, ये सी होना चाहिए, और ये आपका फाइनल आंसर, बिल्कुल बिल्कुल फाइनल आंसर मैच कर रहा है, इसका मतलब बिल्कुल सही जा रहे हैं। तो ए यही होगा, ये नहीं होगा बेटा। क्लियर है? क्या बी ऐसा है? नहीं है, नहीं हो सकता ये। क्या सी ऐसा है? बिल्कुल है। तो आपका आंसर क्या आएगा? First and fourth. Answer क्या आया बेटा आपका? First and fourth. बात समझ में आई? अगर ये रिएक्शन, अगर ये प्रोडक्ट यहां नहीं बनता तो हम ये कहते कि ये रॉन्ग है, फिर हम इसको लेके चलते। ऐसी कोई रिएक्शन जहां एबीसी ऑप्शन में दिया गया हो, पहले उसको लेने की कोशिश किया करो बेटा, क्वेश्चन काफी सारा इजी हो जाता है।
An optically active alcohol, optically active alcohol बोल रहा है, ठीक है, और आपको फॉर्मूला, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दे रखा है, on oxidation gives B, A on dehydration gives C, a major product, C on ozonolysis produces this D and this D on reduction gives this. अब बेटा आप देखो, एक बहुत अच्छा हिंट इन्होंने आपको दे दिया है। एक तो हिंट यहां दिया है, ए ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, एक तो हिंट दे दिया। दूसरा, आपको जो रिएक्शन करवानी है उसमें फाइव मेंबर साइकिल होनी ही चाहिए, फाइव मेंबर साइकिल होनी ही चाहिए, एक बहुत बड़ा हिंट आपको दे दिया है। तो अगर मैं ए ये लेके चलता हूं, मैंने थोड़ी देर पहले कहा था ना कि पहले क्वेश्चन वाले ए को लेके चलो, अगर उससे पार नहीं पड़ती है, बात नहीं बनती है, तो फिर हम दूसरा कोई ए सोचेंगे। तो ये ए हम इसमें लेके चलते हैं, ये ए लेके चल रहा हूं मैं, कायरल सेंटर है। आप देखिए मैं आपको साथ साथ में बताता चल जाऊंगा। ऑप्टिकली एक्टिव, ये ऑप्टिकली एक्टिव है, इसका ऑक्सीडेशन करना है और आपको बी मिलना चाहिए। ऑक्सीडेशन से क्या मिलना चाहिए? बी मिलना चाहिए बेटा। इसका अगर मैं ऑक्सीडेशन कर देता हूं, ये मेरे पास compound बी आ रहा है। जरा ध्यान से हम एक बार और देख लेते हैं, बी compound मिलना चाहिए। आगे कह रहा है ए ऑन बी, ठीक है, A on dehydration gives this compound. इस ए का मुझे क्या करना है? डिहाइड्रेशन करना है बेटा, इसका मुझे डिहाइड्रेशन करना है। डिहाइड्रेशन करूंगा तो सबसे पहले मैं इसमें कार्बोकेटाइन बनाऊंगा, डिहाइड्रेशन करना है, कार्बोकेटाइन बनाऊंगा। मैंने कहा था क्वेश्चन में एक हिंट दे रखी है, आपकी रिंग फाइव मेंबर्ड ही रहनी चाहिए, यानी कि हम इसमें जब रीअरेंजमेंट करेंगे रिंग एक्सपेंशन के बारे में नहीं सोचेंगे। रिंग एक्सपेंड कर लोगे तो सिक्स मेंबर्ड रिंग बन जाएगी, जो क्वेश्चन को ड्रॉप कर देगी। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग सोचना पड़ेगा। तो यहां पर मैं क्या कर लेता हूं, मिथाइल शिफ्ट कर लेता हूं, मिथाइल शिफ्ट कर लेता हूं मैं।
ऐसा बनेगा और इससे मेरे पास ये एक compound आ जाएगा। चलो देख लेते हैं। A on dehydration gives a compound C as major product. ये C मेरे पास आ रहा है बेटा। C का ओजोनोलाइसिस करते हैं तो D बनता है। इसका अगर मैं ओजोनोलाइसिस कर लेता हूं तो मुझे इस तरह से D ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, पता नहीं क्या हो सकता है, देख लेते हैं। D ये होगा, ये नहीं होगा, ये होगा क्वेश्चन में देख रहे ना, देखो ध्यान से, C five H eight O, C five H eight O बिल्कुल सही है, और साथ में ये बन रहा है, बिल्कुल सही जा रहा है क्वेश्चन। और D का अगर आप रिडक्शन करेंगे, इसका जब आप रिडक्शन करेंगे, आपको क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही चलना होता है, बिल्कुल सही जा रहे हैं बेटा, बिल्कुल सही जा रहे हैं। इसका मतलब ए आपका ये सही है, अगर गलत होता तो रिएक्शन गलत हो जाती। उसके बाद इसमें आपसे पूछा है बी, बी, बी हमारा ये बना था, ये इससे मैच नहीं कर रहा, सेकंड आंसर नहीं होगा बेटा। उसके बाद आपके पास दे रखा है डी, बिल्कुल मैच कर रहा है, डी एक बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मैच कर रहा है। और सी, सी आप देखें ये रहा, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? First, third and fourth. Ring expand के बारे में सोचना भी मत, होता है स्टूडेंट कहते हैं रिंग एक्सपेंशन तो करेंगे, बिल्कुल होती है बेटा, लेकिन क्वेश्चन की डिमांड है ऐसा बनना चाहिए, ये तभी हो सकता है जब आप रिंग को एक्सपेंड नहीं करें। नाइन्थ, कंसीडर फॉलोइंग रिएक्शन, निम्न अभिक्रिया पर आपको विचार करना है। ये रिएक्शन आपको किस तरह से, किस रिएक्शन का आभास करवा रही है? कैनिजारो रिएक्शन कौन सी है? कैनिजारो, लेकिन कौन सी? क्या क्रॉस है? नहीं, इंट्रा मॉलिक्यूलर, अंतः आणविक कैनिजारो अभिक्रिया, बिल्कुल सही है। It involves the transfer of H plus ion during slow step, ये गलत हो गया। H plus ion नहीं होता बेटा, हाइड्राइड आयन का ट्रांसफर होता है, ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। रिजेंबल्स एल्डोल टाइप कंडेंसेशन, नहीं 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 नहीं, तो इसमें करेक्ट आंसर कौन सा आएगा? सेकंड। कौन सा आंसर आएगा? सेकंड ही करेक्ट होगा, बाकी सब रॉन्ग। देखो ये क्या है, कंसीडर फॉलोइंग रिएक्शन, निम्न अभिक्रिया पर विचार करो। यह यह क्या है? This is intramolecular Cannizzaro reaction, यह अंतः आणविक कैनिजारो अभिक्रिया है, यही स्टेटमेंट इस पर सेट हो रहा है। Tenth, which of the following statements are true about the major product. चलो देखते हैं पहले मेजर प्रोडक्ट में कौन सी रिएक्शन है बेटा ये? हॉफमान डिग्रेडेशन, हॉफमान निम्नीकरण अभिक्रिया है। तो जब हम इसका प्रोडक्ट बनाएंगे यही तो बनेगा बेटा। आपको एक चीज हमेशा ध्यान रखनी है, अगर आपके पास कोई रिएक्शन ऐसी है जिसमें रीअरेंजमेंट हो रहा हो, क्या हो रहा हो, रीअरेंजमेंट हो रहा हो, तो कायरल सेंटर का कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होगा। तो हॉफमान डिग्रेडेशन एक रीअरेंजमेंट प्रोसेस है, तो कायरल सेंटर का कॉन्फ़िगरेशन चेंज नहीं होगा, ऐसा ही रहेगा। अब आ जाओ क्वेश्चन पर। X is a 2 degree amine, क्या 2 डिग्री है? बिल्कुल नहीं है, फर्स्ट आंसर नहीं होगा। X has a chiral centre, बिल्कुल करेक्ट है, आपके पास कायरल सेंटर दिखाई दे रहा है। X is a primary amine, बिल्कुल सही है, प्राइमरी अमाइन भी है। X can also be obtained by treatment of this with this compound. चलो देख लेते हैं ऐसा हो सकता है क्या। C six H five, C H, C S three, B R, इसके साथ अगर मैं अमोनिया से रिएक्शन करवाऊंगा, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा एस एन टू, और ऐसा बनेगा। अब देखो ये और ये मैच कर रहा है क्या? बिल्कुल कर रहा है मैच, बिल्कुल मैच कर रहा है, तो ये भी करेक्ट है। तो टेंथ क्वेश्चन में आंसर क्या आएगा आपका? Second, third and fourth. Eleventh, which of the following will not undergo HVZ reaction? HVZ reaction नहीं देता। कौन सा compound HVZ reaction देता है? हेल, वोल्हार्ड, जिलेंस्की रिएक्शन कौन देता है? Carboxylic acid having alpha hydrogen, वे कार्बोक्सिलिक अम्ल जिनमें अल्फा हाइड्रोजन होता है HVZ reaction देते हैं। तो ये देखो अल्फा हाइड्रोजन है, ये तो देगा पॉजिटिव टेस्ट, इसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। विल नॉट लिखा है बेटा, तो ये HVZ reaction नहीं देगा, ये भी HVZ reaction नहीं देगा क्योंकि ये तो एल्डिहाइड है, कार्बोक्सिलिक एसिड होना चाहिए था। ये भी HVZ reaction नहीं देगा, सिर्फ फर्स्ट देगा, बाकी तीनों नहीं देंगे। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ। कौन सा आंसर होगा? सेकंड, थर्ड एंड फोर्थ बेटा। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या करना है? साइनाइड का रिडक्शन करना है। साइनाइड का रिडक्शन करेंगे तो क्या मिलेगा? R C H two N H two, ये आंसर आएगा आपके पास ए। चेक करो बेटा, ये तो नहीं हो सकता। R C H two N H two ये रहा, ठीक है। बी साइनाइड, अब देखो इसके अंदर, इसमें मैं आपको बता देता हूं, R C triple bond N है और रिएक्शन करवाना है C S three M G B R के साथ, ये इस पर अटैक करेगा, ये यहां से यहां ट्रांसफर होगा, R C C S three double bond N MgBr। अब इसमें क्या करेंगे, हाइड्रोलाइसिस करेंगे। हाइड्रोलाइसिस यहां से होगा, जब यहां से हाइड्रोलाइसिस होगा तो प्रोडक्ट होगा R C double bond O C S three, R C double bond O C S three. ये प्रोडक्ट कौन सा होगा, बी होगा। तो ये रहा आंसर, ये नहीं होगा। तो आपको ट्वेल्थ क्वेश्चन में देखना था ए और बी, तो आंसर आएगा सेकंड एंड थर्ड। बात समझ में आ रही है? थर्टीन क्वेश्चन, एक ओजोनोलाइसिस है, Zn दिया है, रिडक्टिव है, तो यहां से इसको रिमूव करेंगे, इस पर ऑक्सीजन, इस पर ऑक्सीजन ऐड करेंगे, तो ये कंपाउंड, ये जो ग्रुप है ये एल्डिहाइड होगा और ये वाला ग्रुप भी एल्डिहाइड होगा। वन, यहां पर है वन टू थ्री कार्बन के साथ एल्डिहाइड, वन टू थ्री कार्बन के साथ एल्डिहाइड। ये एक्स तो सही है, ये एक्स तो सही है। अब इसमें है एक्स को KOH के साथ हीट कर रहे हैं, एल्डिहाइड। एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर में अगर KOH के साथ रिएक्शन है, OH नेगेटिव के साथ रिएक्शन है, इमीडिएट आपके माइंड में आना चाहिए एल्डोल कंडेंसेशन, कैनिजारो रिएक्शन, इनके बारे में आपके माइंड में इमीडिएट आना चाहिए। तो ये देखें अल्फा हाइड्रोजन है, एल्डोल रिएक्शन, कौन सी रिएक्शन, एल्डोल रिएक्शन होगी, और टेम्परेचर भी दिया है, तो फाइनल आंसर किससे आएगा, एल्डोल कंडेंसेशन। तो मैं डायरेक्ट कर देता हूं इसको, इसको मैं क्या कर देता हूं, डायरेक्ट कर देता हूं बेटा। यहां पर आपके पास H है, यहां पर आपके पास H है, ये दोनों H हटा दो, इस O को हटा दो, वन टू थ्री फोर फाइव, एक फाइव मेंबर्ड रिंग आपके पास आने वाली है। फाइव मेंबर्ड रिंग, ये देखो फाइव मेंबर्ड रिंग। ये जो कार्बन था इसको मैंने फर्स्ट माना था, ये सेकंड था, ये थर्ड था, ये फोर्थ था, ये फिफ्थ था। फर्स्ट और फिफ्थ को मैंने अटैच कर दिया और फिफ्थ पर एक एल्डिहाइड ग्रुप है, फिफ्थ पर एक एल्डिहाइड ग्रुप है। फर्स्ट और फिफ्थ को जब अटैच करेंगे तो यहां पर एक डबल बॉन्ड भी आएगा। यही तो होता है, यही तो होता है बेटा। देखो ऐसे तो करते हैं, सी डबल बॉन्ड ओ होता है और यहां पर अल्फा हाइड्रोजन होते हैं और ये ऐसे कर रिएक्ट कर जाता है, इन दोनों के बीच डबल बॉन्ड बन जाता है, तो वही कंडीशन आ जाएगी। ये आपके पास आ रहा वाई बेटा, ऐसा देखो किसमें है, ऐसा किसमें है, किसमें है, किसमें है, यहां है सेकंड में। तो थर्टीन क्वेश्चन में आंसर आएगा फर्स्ट एंड सेकंड। अब आता है आपके पास section D, numerical type question, आपके पास इंटीजर क्वेश्चन है। देखें यहां पर ये इसके साथ अटैक करेगा बेटा, अनसिमेट्रिक है, अनसिमेट्रिक साइक्लिक ईथर हो तो आपको क्या करना है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का रिएक्शन वहां करवाना है जहां क्राउड मिनिमम है, त्रिविम बाधा कम से कम है। तो आपका जो फिलहाल आंसर आएगा इसमें वो कुछ ऐसा होगा, O M G B R. अब हम इसमें क्या ऐड करेंगे बेटा? H two O acidic media में हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो C S three C O H C S three C H two C S three, ये आ गया आपके पास P बेटा। बात समझ में आ गई? ये P बन गया। P में आप H प्लस ऐड करके हीट कर रहे हैं तो क्या कौन सी रिएक्शन होगी? डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहल का निर्जलीकरण बेटा, अल्कोहल का निर्जलीकरण, डिहाइड्रेशन। यहां से मैं इसको हटा देता हूं, ये आपके पास आ गया Q। अब क्वेश्चन देखते हैं क्या है। How many alpha hydrogen atoms are present in Q? Q में कितने अल्फा हाइड्रोजन परमाणु उपस्थित हैं बेटा? ये अल्फा है, ये अल्फा है, ये अल्फा है, टोटल नाइन अल्फा हाइड्रोजन। तो इसका इंटीजर का आंसर क्या आएगा? नाइन आएगा, नाइन अल्फा हाइड्रोजन बेटा। सेकंड इंटीजर में how many of the following compounds give positive iodoform test? Positive iodoform test के लिए आपके पास कैसे कैसे compound होने चाहिए? ऐसा compound हो सकता है, इसको यहां से हटा देता हूं मैं, ऐसा compound हो सकता है, ठीक है। इसमें हम भाई आयोडोफॉर्म रिएक्शन करवाएंगे तो NaOH KOH तो लेंगे ना, ऐसा बनेगा। फिर जब इसकी आयोडोफॉर्म रिएक्शन करवाएंगे तो पहले ऑक्सीडेशन होगा, तो ऐसा compound है आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, ऐसा compound है तो भी आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा, ऐसा compound है तो भी आयोडोफॉर्म टेस्ट देगा। तो ऐसा compound कौन सा है? ये रहा। ऐसा compound कौन सा है बेटा? कोई है ऐसा compound? ये रहा। और इस तरह का compound कौन सा है? ये रहा, ये रहा, ये रहा, ठीक है। और ये नहीं हो सकता, इसको भूल जाओ। ये भी नहीं हो सकता, इसको भी भूल जाओ। अब इसकी बारी आती, इसको देख लेते हैं। इसमें जब आप NaOH और KOH ऐड करते हैं तो इस तरह से OH आएगा, फिर ये वाटर मॉलिक्यूल ड्रॉप करेगा, ऐसा कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब ये compound भी आयोडोफॉर्म रिएक्शन देगा। तो कौन कौन से दे रहे हैं बेटा? एक ये compound दे रहा है, एक ये compound दे रहा है, एक ये compound दे रहा है, एक ये compound है, एक ये compound है और एक ये compound है। One two three four five six, integer answer क्या आएगा आपका? सिक्स आ जाएगा। सिक्स compound ऐसे हैं जो पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट देने वाले हैं।
Third, number of CH4 gas molecules की बात हो रही है और रिएक्शन आपके साथ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ है। ग्रिग्नार्ड रिएजेंट मीथेन गैस कब बनाएगा? जब उसे एसिडिक हाइड्रोजन मिलेगा। क्या मिलेगा? Acidic hydrogen. चलो देखते हैं बेटा इसमें कहां कहां है। ये तो एसिडिक नहीं है, इसको भूल जाओ, ये एसिडिक है, यहां से आपको CH4 मिल जाएगा। ये एसिडिक है, यहां से आपको CH4 मिल जाएगा। ये एसिडिक है, यहां से भी C, ये भी तो एसिडिक है, ये बीच वाला। अगर मैं इसको रिमूव करूंगा तो यहां नेगेटिव चार्ज आएगा, यहां नेगेटिव आएगा तो ये किसमें कन्वर्ट हो गया? एरोमेटिक में कन्वर्ट हो गया। तो इसमें कितने एसिडिक हाइड्रोजन अवेलेबल हैं? One two three four, four acidic hydrogen हैं। और जब आप इसको ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ मिक्स करोगे तो कितने आपको मॉलिक्यूल्स मिलेंगे? फोर। कितने मिलेंगे? फोर मिलेंगे बेटा। देखने पर क्या लग रहा है? थ्री लग रहा है, लेकिन ये आपको भूल नहीं जाना है, ये भी एसिडिक है, ठीक है। तो इसका इंटीजर आंसर क्या आएगा? फोर आंसर आएगा बेटा। Among the following the total number of compounds soluble in aqueous NaOH. Aqueous NaOH में डिसॉल्व होने वाले कंपाउंड्स आपको देखने हैं, इनमें से कौन से हैं? ये तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। ईथर, ईथर एसिडिक मीडियम में हाइड्रोलाइज होता है, एल्कलाइन मीडियम में हाइड्रोलाइज नहीं होता है। फिनॉल NaOH से रिएक्ट करता है, सोडियम फिनॉक्साइड बनाता है। फिनॉल NaOH से रिएक्ट करता है, सोडियम फिनॉक्साइड बनाता है। कार्बोक्सिलिक एसिड NaOH से रिएक्ट करता है, सोडियम कार्बोक्सिलेट बनाता है। तो आपके पास आंसर में ये तीनों आ जाएंगे। इसका न्यूमेरिकल वैल्यू क्या आ जाएगी? थ्री बेटा। How many of the following acids easily undergo decarboxylation on heating? गर्म करने पर आसानी से विकार्बोक्सिलीकरण बेटा। क्या कंडीशन होनी चाहिए? अल्फा कार्बन पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप अटैच होना चाहिए, बस। चलो देखते हैं, इसके रिस्पेक्ट ये अल्फा कार्बन है, इसके रिस्पेक्ट ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, एक ये हो गया, ये तो नहीं होगा क्योंकि ये अल्फा है और ये बीटा है, ये नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, छोड़ दो इसको भी। इसमें देखो ये अल्फा और इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप, इसमें देखें ये अल्फा, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप, इसमें है तो सही लेकिन प्रॉब्लम है, ये रिएक्शन शो नहीं करेगा बेटा, आपको ध्यान रखना है। ब्रिज हेड कार्बन पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप अटैच हो तो बीटा कीटो एसिड होने पर भी वो CO2 gas को रिलीज नहीं करता। उसके पीछे रीजन क्या है? देखो कुछ इस तरह का रीजन रहता है, मैं इसका थोड़ा सा आपको प्रोसेस समझा देता हूं।
कि ऐसा ऐसा क्यों है। ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर होंगे, ये इलेक्ट्रॉन यहां ट्रांसफर होंगे और ये यहां पर ट्रांसफर होंगे। बात समझ में आ रही है? ये अल्फा है और ये आपके पास बीटा है। रिजल्ट क्या रहेगा? ये बॉन्ड यहां से ब्रेक हो जाएगा बेटा, ये यहां ट्रांसफर हो जाएगा बिटवीन अल्फा एंड बीटा, ये वाला बॉन्ड भी यहां से ब्रेक होगा ऐसा। और ये ऑक्सीजन किसके साथ कनेक्ट हो, ये वाला बॉन्ड यहां से ब्रेक हो जाएगा, इस पर एच आ जाएगा बेटा, और प्लस में कौन सी गैस बाहर जा रही है? CO2 gas. देखें यहां देखें, ये अल्फा था और ये बीटा था, यही तो था अल्फा बीटा। अल्फा बीटा में डबल बॉन्ड बनेगा, तो ये अल्फा है, ये बीटा है, यहां डबल बॉन्ड बनेगा, तो यहां double bond, bridge head carbon planar geometry achieve नहीं कर सकता है, प्लेनर ज्योमेट्री अचीव नहीं कर सकता है, तो इसमें नहीं लेंगे, ये भी नहीं होगा। अल्फा पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, ये होगा। अल्फा पर इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, ये भी होगा। तो टोटल कितने हो गए आपके पास? फाइव। ये नहीं शो करेगा, ये भी नहीं शो करेगा। तो one two three four five, integer value कितनी आ गई इसकी? फाइव आ गई बेटा। The number of possible alcohol saturated with different boiling points. पहला तो सैचुरेटेड यानी कि सिंगल बॉन्ड होना चाहिए, फिर डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये है। इसका डीयू कैलकुलेट करो बेटा, इसका डीयू वन आएगा। इसका मतलब ये नहीं ले सकता मैं, ऐसा नहीं ले सकता, ये नहीं ले सकता, क्योंकि ये कैसा है? अनसैचुरेटेड है, ये तो नहीं ले सकता मैं, छोड़ दो इसको। फिर डीयू वन होता है तो साइक्लिक स्ट्रक्चर भी तो बनती है। चलो ये अन, ये क्या है आपका? सैचुरेटेड अल्कोहल है। ये कैसा है? सैचुरेटेड अल्कोहल है। अच्छा, इसमें ये भी तो पॉसिबल है, इसमें ये भी पॉसिबल है, और इसमें ये भी पॉसिबल है, इसमें ये भी पॉसिबल है। ये सिस और ये ट्रांस। आपको मैं एक बात बताना चाहूंगा, यहां पर कंफ्यूज नहीं होना। अगर आप इसको कायरल सेंटर की फॉर्म में कंसीडर करेंगे तो इसमें क्या बनेगा? इनेंशियोमर बनेगा।
प्रतिबिंब समावयवी बनेंगे, और एनेंशियोमर का बॉइलिंग पॉइंट सेम होता है बेटा, इसलिए फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन यूज नहीं हो सकता। तो आपको एनेंशियोमर नहीं बनाना है, एनेंशियोमर नहीं बनाना है। ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर ले सकते हैं क्योंकि ज्योमेट्रिकल आइसोमर का बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट होता है, क्वेश्चन में मेंशन किया हुआ है, डिफरेंट बॉइलिंग पॉइंट होना चाहिए। One two three four five, integer value क्या आ गई इसकी? फाइव आ गई बेटा। कायरल, बार रिपीट कर रहा हूं, कायरल सेंटर नहीं लेना है। कायरल सेंटर लोगे तो आप एनेंशियोमर बनाओगे, प्रतिबिंब समावयवी बनाओगे, और प्रतिबिंब समावयवियों के बॉइलिंग पॉइंट सेम होते हैं, उसे भूल जाओ। ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनाओ, क्या बनाओ? ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनाओ। ये सिस और ये trans, integer value five. Examine the structural formula of the following compound, find out number of compound which show higher rate of nucleophilic addition than. इससे स्ट्रॉन्ग रिएक्टिव compound आपको चेक करना है। हमें पता है एल्डिहाइड न्यूक्लियोफिलिक एडिशन शो करता है, एल्डिहाइड के रिस्पेक्ट कीटोन की रिएक्टिविटी कम होती है, तो पहले कीटोन को छोड़ दो, इसको छोड़ दो। फिर इसकी रिएक्टिविटी बढ़ानी है तो इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप रिएक्टिविटी को डिक्रीज करते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप रिएक्टिविटी को इंक्रीज करते हैं। तो यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन लग रहा है तो ये रिएक्टिविटी को कम करेगा, यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है तो उसके रिस्पेक्ट ये मोर रिएक्टिव है। इसमें इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, इसके रिस्पेक्ट ये भी मोर रिएक्टिव है, माइनस एम माइनस आई। ये नहीं ले सकते, क्यों? क्योंकि इसका कौन सा इफेक्ट काम कर रहा है? Plus M, plus M hyper conjugation से भी स्ट्रॉन्ग डोनर होता है जो रिएक्टिविटी को डिक्रीज कर देगा बेटा। इसको भी नहीं ले सकते क्योंकि प्लस OH ग्रुप में भी क्या होता है, plus M, plus M effect hyper conjugation से स्ट्रॉन्ग डोनर है, रिएक्टिविटी को डिक्रीज कर देगा। ये एरोमेटिक है, एलिफेटिक है। Aliphatic aldehydes are always more reactive than aromatic aldehydes. तो आपके पास आंसर वैल्यू क्या आएगा? इंटीजर वैल्यू आपके पास क्या आएगा? टू। इंटीजर वैल्यू आपके पास क्या आएगा बेटा? टू आएगा। नहीं सॉरी टू नहीं, सॉरी इंटीजर वैल्यू ये भी आएगा, ये वन टू, इंटीजर वैल्यू थ्री आएगा बेटा, सॉरी इंटीजर वैल्यू क्या रहेगा? थ्री। ये भी मोर रिएक्टिव है, ये भी मोर रिएक्टिव है, ये भी more reactive. Integer value three, correct करें three. How many aldol products may be possible which are formed by aldol condensation reaction, this and this. ये तथा ये कि एल्डोल संघनन अभिक्रिया से बनने वाले संभावित एल्डोल उत्पाद कितने हो सकते हैं? डायरेक्ट प्रोसेस पर आ जाते हैं हम लोग। तो देखो C S three C H two C H double bond O, अब मैं इसको ले रहा हूं सेकंड पार्ट को, H two C H C O C H two C S three, एक तो यहां से प्रोडक्ट बनेगा बेटा। फिर C S three C H two C H double bond O, यहां से ये भी एक प्रोडक्ट बनाएगा बेटा। क्रॉस प्रोडक्ट बना रहा हूं पहले मैं, C S three C H two C S three double bond O plus C H O, यहां से भी आप क्रॉस प्रोडक्ट बना सकते हैं। कितने क्रॉस प्रोडक्ट बन रहे हैं बेटा? थ्री। कितने क्रॉस प्रोडक्ट बन रहे हैं? थ्री क्रॉस प्रोडक्ट बन रहे हैं आपके पास। तो फिलहाल थ्री तो मैं यहां लिख लेता हूं, ठीक है, नोट कर लो आप इनको। अब हम क्या करेंगे, सेल्फ कंडेंसेशन भी हम इसमें चेक करेंगे बेटा। आ जाओ सेल्फ कंडेंसेशन में, C S three C H two C H H two C C S three C H O, एक प्रोडक्ट बन गया। अब यहां पर आ जाओ, plus H two C C S three C O C S three, एक ये भी प्रोडक्ट बनेगा, एक और बनेगा C S three C H two C C S three double bond O plus H two C C O C H two C S three. क्योंकि ये जो कीटोन है इसके दोनों साइड में अल्फा है बेटा, तो दोनों साइड यूज करने पड़ेंगे ना। यहां भी कितने बने? थ्री, तो थ्री प्लस थ्री आपके पास इंटीजर वैल्यू क्या आएगी? सिक्स आएगी। इस क्वेश्चन में इंटीजर वैल्यू क्या आ रही है आपके पास? सिक्स आ रही है बेटा। स्टीरियो को तो काउंट ही नहीं करना ना, स्टीरियो को इसमें काउंट ही नहीं करना है। तो three cross product and three self product आ जाएंगे आपके पास, total six. Number of geometrical isomers of final product, चलो देख लेते हैं। ये कौन सी रिएक्शन आपको लग रही है बेटा? एल्डोल कंडेंसेशन। तो डायरेक्ट बना देता हूं इसको तो मैं, C S three C H O H two C C H O, direct बना रहा हूं बेटा मैं इसको, क्योंकि ये तो आपको बहुत आसानी से याद हो गया होगा। तो C S three C H double bond C H C H O, A product बना। अब ए में क्या करना है, टॉलेन रिएजेंट मिलाना है। टॉलेन रिएजेंट जब आप इसमें ऐड करेंगे, C S three C H double bond C H C O O negative बनेगा। ये क्या शो कर रहा है, जी आई। और कितने जी आई बनेंगे इसके, कितने जी आई बनेंगे बेटा, टू जी आई बनेंगे। पहला कौन सी रिएक्शन हो गई, एल्डोल कंडेंसेशन। फिर टॉलेन रिएजेंट आप ऐड करेंगे, ये बनेगा। और ये compound जीआई शो कर रहा है, ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ज्यामितीय समावयवता। कितने ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनेंगे इसमें, दो ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनेंगे, एक सिस और दूसरा ट्रांस। तो इंटीजर वैल्यू क्या आ जाएगी इसकी, टू इंटीजर वैल्यू आ जाएगी। इन दिस रिएक्शन। अब बेटा इसके अंदर देखो क्या हो रहा है, इससे से आपको हिंट मिल जाएगी। यहां से तो मुश्किल है ना, यहां से उल्टा चलो इसको देखो, ये यहां से ब्रेक कर लो, रेट्रो एल्डोल करो। क्या करो, रेट्रो एल्डोल करो। तो ये अल्फा है, ये बीटा है। जब रेट्रो एल्डोल करते हैं तो अल्फा पर तो हाइड्रोजन अटैच करने हैं टू, और बीटा पर अटैच करना है ऑक्सीजन। तो बीटा पर तो ऑक्सीजन अटैच कर दो, और इस पर क्या करो, दो हाइड्रोजन अटैच कर दो। ये बन गया आपके पास बी। और ये कौन सी रिएक्शन है, ध्यान से देखो, कैनिजारो। कौन सी रिएक्शन है, कैनिजारो। तो यहां आपके पास क्या रहेगा, C H O C H O, ये आपके पास होगा सी। भाई इसके अंदर कैनिजारो कौन सी, इंट्रामोलिक्यूलर, तो ये प्रोडक्ट आएगा आपके पास। अब ये दोनों प्रोडक्ट बने किससे हैं, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस से। और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस में आपको जब वापस प्रोडक्ट बनाना हो, रेट्रो रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करना हो, तो ऑक्सीजन गायब कर दो और इनको अटैच कर दो। ये गायब, ये गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, ये गायब हो जाएगा, ये आपस में कनेक्ट होंगे, ये आपस में कनेक्ट होंगे बेटा जी। देखो अब क्या है, यहां पर एक इस तरह से कार्बन है, यहां पर वन टू थ्री कार्बन है, ऐसे थ्री कार्बन है। तो ये कार्बन इस कार्बन से कनेक्ट होगा डबल बॉन्ड के थ्रू, फिर यहां पर एक सिंगल बॉन्ड है, यहां पर ये डबल बॉन्ड के थ्रू कनेक्ट हो जाएगा। भाई इसका अगर मैं ओजोनोलाइसिस करूं तो यही तो बनेगा, C double bond O, O double bond C. Retro करना है, इनको गायब कर दो और इनको आपस में कनेक्ट कर दो, ऐसे तो बनाते हैं। इसका वापस करोगे तो ये मिल जाएगा आपको। अब क्वेश्चन पढ़ो, number of carbon in the reactant A, वो तो सिंपल है, सेम आ जाएंगे। देखो कितने आएंगे, five six seven eight nine ten eleven. तो एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास eleven. Degree of unsaturation of A, A में degree of unsaturation one two three four, और आपको क्या करना है, x minus y, eleven minus four, eleven minus four, answer क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, सेवन आ जाएगा बेटा। अब इलेवेंथ क्वेश्चन, कौन सी रिएक्शन, एल्डोल कंडेंसेशन। तो वन टू थ्री फोर तो नहीं ले सकता मैं, one two three four five six ले सकता हूं। यहां से मैं हाइड्रोजन ले लूंगा और यहां से मैं ऑक्सीजन ले लूंगा, एक सिक्स मेंबर रिंग बनाऊंगा, यहां एक डबल बॉन्ड बनेगा, इस पर पहले से ऐसे अटैच है, और ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, वन टू थ्री फोर फाइव, यहां पर कुछ ऐसा बन जाएगा। ये आ जाएगा आपके पास पी बेटा। कौन सा, एल्डोल कंडेंसेशन। डायरेक्ट बना लो प्रोडक्ट। अब क्या है, number of ring in the product, कितनी रिंग है, two. Degree of unsaturation in product one two three four five, तो A plus B, A plus B दोनों को ऐड करोगे, आंसर क्या आ जाएगा, सेवन। आंसर क्या आ जाएगा, सेवन आंसर आ जाएगा बेटा। कंसीडर द फॉलोइंग compound, निम्नलिखित यौगिकों पर विचार करो, ये आपको कंसीडर करना है। How many of these compound would react with Tollens reagent, कितने टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट कर सकते हैं। टॉलेन रिएजेंट के साथ ये रिएक्ट करेगा, कोई भी एरोमेटिक हो, एलिफेटिक हो, अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन रिएक्ट करेगा, ये रिएक्ट नहीं करेगा। ये cyclic hemi acetal, cyclic hemi acetal Tollens reagent के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है बेटा। टॉलेन टेस्ट की बात नहीं है यहां पर, यहां है रिएक्ट करना चाहिए। तो टर्मिनल एल्काइन भी टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट करती है। मैंने टॉलेन टेस्ट नहीं लिखा कहीं भी बेटा, देखो आपको क्या लिखा है, टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट करना चाहिए, तो टर्मिनल एल्काइन भी टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट करता है, ये नहीं होगा। तो कितना आंसर आ रहा है, इंटीजर वैल्यू फोर आ रहा है। कितना आ रहा है बेटा, फोर आ रहा है। इसमें टॉलेन टेस्ट होगा, इसमें टॉलेन टेस्ट होगा, इसमें टॉलेन टेस्ट होगा। सिल्वर मिरर टेस्ट, जिसको हम क्या कहते हैं, सिल्वर मिरर टेस्ट, रजत दर्पण परीक्षण। ये रजत दर्पण परीक्षण तो नहीं देगा, लेकिन टॉलेन रिएजेंट से रिएक्ट करेगा। Compounds of how many pairs can can be distinguished by both Fehling solution and, दोनों के साथ डिस्टिंग्विश होना चाहिए। तो देखो ये फेलिंग टेस्ट कैसा शो करेगा, नेगेटिव, तो आंसर खत्म। ये नहीं, आंसर नहीं, आंसर खत्म नहीं फिलहाल, देखो रुको एक बार, रुको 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 रुको। ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, फेलिंग के साथ। आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म दोनों ही नेगेटिव, आयोडोफॉर्म दोनों ही नेगेटिव, इसलिए कैंसिल हो गया। B Fehling solution positive, ये नेगेटिव, आयोडोफॉर्म ये भी पॉजिटिव और आयोडोफॉर्म ये भी पॉजिटिव, दोनों पॉजिटिव हो गई, आंसर नहीं आना चाहिए। एक के साथ पॉजिटिव और एक के साथ नेगेटिव। यहां आ जाओ, Fehling solution negative, Fehling solution positive, iodoform, iodoform positive और आयोडोफॉर्म नेगेटिव। एक तो ये आंसर आएगा बेटा थर्ड, एक तो क्या आंसर आएगा, थर्ड आंसर आ रहा है। एक में पॉजिटिव और एक में नेगेटिव होना चाहिए, फेलिंग के साथ भी और आयोडोफॉर्म के साथ भी। ये फेलिंग में नेगेटिव, ये फेलिंग में नेगेटिव, गलत हो गया, एक में तो पॉजिटिव आना चाहिए था। यहां पर ये फेलिंग में पॉजिटिव, फेलिंग में नेगेटिव, आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म में नेगेटिव, ये आयोडोफॉर्म में पॉजिटिव, ये भी आंसर आएगा। तो इंटीजर वैल्यू क्या आ गई आपके पास, टू आ गई। इंटीजर वैल्यू क्या आई आपके पास, टू आई बेटा। ध्यान से देखें, दोनों के साथ टेस्ट होना चाहिए, तो इंटीजर वैल्यू टू आ गई आपके पास, ठीक है। तो ये आपका सॉल्यूशन था। आपका पेपर अच्छा रहा होगा, अच्छे से सॉल्व किया होगा, फिर भी किसी क्वेश्चन में आपको डाउट रह गया है तो बेटा इस सॉल्यूशन को अच्छे से देखो और उस डाउट को क्लियर करो, ताकि आपको आपके मेन जो भी आपका फाइनल एग्जाम होता है वहां पर वो डाउट नहीं रहे। Thank you, जय CLC.